आज हम इस वीडियो ट्वेल्व बी में PROPERTIES OF FACTORS करेंगे। तो फर्स्ट प्रॉपर्टीज है every number is a factor of itself. Every number is a factor of itself. Examples की बात करें तो टेन के फैक्टर्स कितने होते हैं? वन, टू, फाइव और टेन। तो टेन, टेन का फैक्टर्स होता है, ये क्लियर है। जैसे यहाँ सिक्स, सिक्स का फैक्टर्स है, फिफ्टीन, फिफ्टीन का फैक्टर्स है, ट्वेल्व, ट्वेल्व का फैक्टर्स है। तो एवरी नंबर अपने खुद का फैक्टर होता है उस नंबर का। क्लियर? तो सिंपल है, ठीक। उसके बाद one is a factor of every number, one is a factor of every number. अब यहाँ आप नोट करो, जो एग्जांपल्स दी हैं, जैसे टेन के फैक्टर्स हैं, सिक्स के फैक्टर्स हैं, फिफ्टीन के फैक्टर्स हैं, ट्वेल्व के, इनमें वन सभी का फैक्टर है, तो वन सभी का फैक्टर होता है, वन एवरी नंबर का फैक्टर होता है। क्लियर? ये बात क्लियर है ना? अब हम बात करते हैं पॉइंट नंबर थ्री की। तो पॉइंट नंबर थ्री है factor is always less than या इक्वल टू गिवन नंबर। जो भी, जो भी गिवन नंबर है, फैक्टर्स या तो उसके इक्वल होता है या उससे कम होता है। अब जैसे फिफ्टीन के फैक्टर्स की बात करें तो वन से छोटा, वन छोटा है फिफ्टीन से, थ्री भी छोटा है, फाइव भी छोटा है और फिफ्टीन इक्वल है। तो इसका सबसे छोटा फैक्टर कौन सा? वन है। और सबसे बड़ा कौन सा फैक्टर है? फिफ्टीन है। फिफ्टीन का फैक्टर फिफ्टीन है, सिक्स का सिक्स है, टेन का टेन भी है और ट्वेल्व का ट्वेल्व भी है, सिक्स भी है, फोर भी है, थ्री भी, टू भी है, लेकिन ये कम है, ये इक्वल है इसके। तो या तो इक्वल होगा या इससे कम होगा। तो फैक्टर्स कभी भी अपने नंबर से बड़ा नहीं होता है, जो भी नंबर दिया है गिवन उससे बड़ा नहीं होता, या तो उसका इक्वल होगा या फैक्टर्स उससे नंबर से छोटे होते हैं। जैसे फिफ्टीन का फैक्टर वन है, फिफ्टीन से छोटा है, थ्री छोटा है, फाइव छोटा है, फिफ्टीन, फिफ्टीन इक्वल है। ऐसी सिक्स। टेन के फैक्टर्स की बात करें तो इसमें सबसे मैक्सिमम कौन सा है? टेन है। टेन का फैक्टर्स टेन भी है, फाइव भी है, टू भी है, वन भी है, लेकिन सबसे अधिक वाला टेन है। तो टेन टेन से नहीं बढ़ाना, टेन इक्वल तो है, सिक्स के इक्वल तो है सिक्स, लेकिन इक्वल है लेकिन इससे बड़ा नहीं है। तो कहने का मीन्स ये है कि या तो इक्वल होगा या इससे लेस देन होगा। क्लियर? उसके बाद इसका पॉइंट नंबर फोर है every number has minimum two factors one and the number itself. Clear? तो इसके लिए जैसे कोई भी नंबर है तो उसके फैक्टर्स एक तो वन होगा और नंबर इटसेल्फ होगा, ये कॉमन है। वन है टेन है, वन है सिक्स है, सिक्स का, फिफ्टीन का वन है फिफ्टीन है, ट्वेल्व का वन है और ट्वेल्व, ये तो कॉमन है। तो वन और ट्वेल्व तो वन और नंबर इटसेल्फ तो एवरी नंबर का फैक्टर होता है। जैसे हम ट्वेल्व की बात करें तो ट्वेल्व में ट्वेल्व भी फैक्टर है, वन भी फैक्टर है, ये तो फैक्टर्स हैं। हम एग्जाम्पल्स की बात करें और तो एग्जाम्पल्स की बात करते हैं हम, तो एग्जाम्पल्स हैं इसके।
जैसे एग्जांपल्स की बात करते हैं तो अगर सेवन के फैक्टर्स की बात करें तो सेवन का टेबल देखो, सेवन जो है एक तो वन से होता है डिवाइड, वन सेवन जा सेवन, और सेवन से होता है, किससे होता है? सेवन से होता है, सेवन जा सेवन। तो वन और सेवन आएंगे सेवन के फैक्टर्स। तो वन और नंबर इटसेल्फ एवरी नंबर का फैक्टर होता है। जैसे कि टेन के फैक्टर्स की बात करें तो टेन का वन होगा, टू होगा, फाइव होगा और टेन होगा। तो वन टेन, एक तो नंबर इटसेल्फ है टेन और एक वन है, ठीक। तो नंबर इटसेल्फ और वन एवरी नंबर का फैक्टर होता है, ये तो कॉमन बात है। अगर हम हंड्रेड के फैक्टर्स की बात करते हैं तो हंड्रेड के फैक्टर्स में एक तो वन होगा और हंड्रेड होगा, और भी होंगे two, five, ten, twenty, twenty five, fifty, इस तरह से, ठीक। इस तरह से करना है हमको। तो आज हमने PROPERTIES OF FACTORS किए और इसके साथ ही आज की वीडियो ट्वेल्व बी का एंड होता है। कल हम वीडियो ट्वेल्व सी को स्टार्ट करेंगे, ठीक। और आप सब लोग अच्छे से पढ़िए और दिवाली के बाद आप लोगों के एग्ज़ाम भी होने वाले हैं और जो पिछले लेसन हैं उनको पढ़ते जाइए, अच्छे से रिवाइज़ करिए और क्वेश्चंस कोई हो तो हमसे पूछ सकते हैं आप, ठीक है। तो अच्छे से पढ़िए, देखिए, समझिए, ठीक। वीडियोस देखना बहुत ज़रूरी है। डायरेक्ट नोट कर लेते हो, अब इसको नोट करने में टेन मिनट्स या फाइव मिनट्स लगेंगे, बहुत लगे तो टू मिनट्स थ्री मिनट्स लगेंगे, लेकिन इसको समझने के लिए कम से कम आपके पास फिफ्टीन मिनट्स होना चाहिए, ट्वेंटी मिनट्स होना चाहिए समझने के लिए एक एक पॉइंट को। जैसे मैंने फोर पॉइंट समझाया आपको, वन टू थ्री फोर, इन फोर पॉइंट्स क्या कह रहे हैं, इनका मीनिंग क्या है, ये समझा क्या रहा है, कहने का मीन्स क्या है सर का, ये पॉइंट क्यों लिखे हैं, इन पॉइंट का मीनिंग क्या है। तो ये चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं मैथमेटिक्स में और साइंस में। तो मैथ में तो क्यों, जो क्यों वर्ड है ये बहुत ज़रूरी है, क्यों, कैसे, कैसे आया ये, तो ये बहुत ज़रूरी है। क्वेश्चन का सॉल्यूशन कैसा है, कॉन्सेप्ट क्या है, ठीक। तो आज की वीडियो यहीं तक, थैंक यू, बाय।